Chand Ki Doosri Taraf, Hajira Masroor. Taj Mahal hotel के सामने से पहले भी कभी कभार गुजरा हूं। लकड़ी के भद्दे से कैबिन और सीमेंट के थर्डे वाली चाय की दुकान पर ताजमहल होटल का बोर्ड देखकर मुस्कुराया भी हूं। लेकिन पिछले दो महीने से ये होटल मेरी जिंदगी के नए रास्ते का एक अहम मोड़ बन गया है, जहां मैं अपनी पुरानी साइकिल को हर रोज ब्रेक लगाता हूं और एक पांव फुटपाथ पर टिकाकर बेफिक्रों की तरह बूढ़े दुकानदार से कहता हूं, दो प्याली स्पेशल चाय इधर भिजवा दो। अभी लीजिए हुजूर, बस आपके पहुंचने की देर है। वो बड़ी मुस्तैदी से जवाब देता है और पंखे से कोयले धोंकता हुआ गुलगती छोकरा मुझे देखकर मुस्कुराता है। और वाकई अभी मैं अपनी साइकिल को बरामदे के पास रोक कर ताला लगाता हूँ। शह के मुसाहिब वाले सलाम कबूल करता जब्बार के कमरे में कदम रखता हूँ कि गुलगती छोकरा तीर की तरह वहां पहुंच जाता है। दूध शकर मिली चाय की केतली और दो साबित प्यालियों से सजी ट्रे जब्बार के सामने रख देता है, उसे सलाम करता है और कमरे से हवा हो जाता है। अच्छे मेजबानों की तरह आज भी जब्बार ने खुद ही प्यालियों में चाय उंडेली, पहली मेरी तरफ बढ़ाई और दूसरी प्याली से ऐसे जोरदार घूंट लिए जैसे हुक्के के पेंदे से चाय खींच रहा हो। मेरे साथ चाय पीते हुए जब्बार हमेशा शेरो अदब की बात इस तरह छेड़ता है जैसे मदारात के तौर पर केक के टुकड़े मुझे पेश कर रहा हो। ये लम्हे मेरे लिए दूभर होते हैं क्योंकि मेरे सामने तो अपने डेस्क इंचार्ज का चेहरा होता है, जिसने दफ्तर में कदम रखते ही पहले दिन जता दिया था कि देखिए साहब ख्याल रहे, ये अफसाना नवेसी तो है नहीं कि जब तक चाहे बैठकर अल्फाज के मोती जड़ते रहे। यहाँ तो घड़ी की सुइयां देखकर काम करना होता है, समझे आप। मैंने तो अपने इंचार्ज साहब की बात समझ ली थी, लेकिन जब्बार को नहीं समझा सकता था। इसलिए हस्बे मामूल आज भी जब्बार बरसों पहले पढ़ी हुई एक कहानी का जिक्र कर रहा था तो मुझे महसूस हुआ कि मेरा सर पत्थर का हो गया है और मेरा जी चाहने लगा कि ये पत्थर अपने हाथों से उठाकर जब्बार के मुंह पर दे मारूं। लेकिन जब्बार जूं ही चाय का आखिरी घूंट लेकर अपनी मूछें पोंछता है और मेज का दराज खोलता है तो मेरे दिल में जब्बार के लिए स्कूल और कॉलेज के जमाने वाला प्यार हिलकोरे लेने लगता है। अच्छा यार, अब तुम अपने राशन का कोटा संभालो। जब्बार बड़ी वजादारी से यही फिकरा रोज कहता है। इसके बावजूद ये फिकरा सुनकर मेरी मुसलसल बेमानी सी मुस्कुराहट बेसाख्ता कहकहे में तब्दील हो जाती है। जब्बार का ये फिकरा दिलचस्प हो या ना हो, इसमें सच्चाई जरूर थी। मजीद देखो, अंदर किसी को आने ना देना, मैं काम कर रहा हूं। जब्बार ने दरवाजे वाले सिपाही को रोज की तरह हुक्म दिया और थाने का रोज नामचा यूं खोला जैसे किसी अमीर मरने वाले का वसीयत नामा, और मेरी नजरें उस पर भीगी मक्खियों की तरह रेंगने लगी। उस रोज नामचे में दर्ज होने वाले जराइम हम दोनों की रोजी का जवाज हैं।
जब्बार छह सात साल पुराना पुलिस अफसर है और मैं एक नए अखबार का दो माह पुराना क्राइम रिपोर्टर हूँ। जब्बार के अब्बा पुलिस से रिटायर हुए तो पॉलिटिकल ब्रांच में उनकी खिदमात के पेश नजर जब्बार को मुलाजमत बीए के इम्तिहान का नतीजा निकलते ही मिल गई। मेरे अब्बा स्कूल मास्टर थे, इसलिए वो मुझे आला तालीम के बाद कम अज कम यूनिवर्सिटी लेक्चरर तो देखना ही चाहते थे। इसलिए मैं पढ़ता रहा, लेकिन मुश्किल यह थी कि स्कूल मास्टर की खिदमात के इंदराज का कोई खाना तो होता नहीं, इसलिए मुझे यूनिवर्सिटी क्या स्कूल में भी मुलाजमत ना मिली। उस जमाने में जब्बार कभी मिलता तो कहता, यार घर बसाने चलोगे तो रिसालों में तुम्हारा नाम छपने से काम नहीं बनेगा, इसलिए कोई नौकरी वोकरी ढूंढो। और अब बिल्कुल इत्तेफाकन मुझे ये नौकरी मिल गई, जिसे पक्की करने में जब्बार एक अच्छे दोस्त की तरह मेरी मदद कर रहा था। वो न सिर्फ अपने थाने में रिपोर्ट होने वाले जराइम की तफसील मुझे लिखवाता, बल्कि दूसरे थानों से भी मेरा काम निकलवा देता। वरना एक नए अखबार के अनाड़ी रिपोर्टर को दफ्तर में अच्छी कारकर्दगी दिखाने में खासी परेशानी होती। मैंने अपनी नोटबुक और पेंसिल संभाली तो जब्बार ने कल शाम से आज तक होने वाले जराइम की तादाद और फिर सबसे पहले रिपोर्ट में कत्ल के केस की तफसीलात मुझे बताईं। मैंने एमए नफ्सियात को भुलाकर खालिस अखबारी अंदाज से मोहब्बत की मुजरिम अट्ठारह साला खूबसूरत मकतूला को बद किरदार और साठ साला कातिल को गैरतदार शौहर का लक़ब देकर लिखना शुरू ही किया था कि जब्बार के कमरे के बाहर एक हंगामा हुआ, जिसमें मजीद और दूसरे सिपाहियों की गालियों के साथ कोई पागलों की तरह चिल्ला रहा था, मुझे अंदर जाने दो, अभी अंदर जाने दो। और फिर खासी धमा चौकड़ी हुई, न जाने कौन माँ का है। जब्बार ने अपनी हुक्म अदूली के ख्वाहिशमंद अनदेखे आदमी को गाली दी, मगर गाली का लफ्ज मुंह में गिड़गिड़ा कर निकल गया। मेरी मौजूदगी में वो अब भी जरा झिझकता था। आने दो भाई, मैं अपना काम करता रहूंगा। मैंने जल्दी जल्दी पेंसिल घसीटते हुए कहा। मैं अपना काम जारी न रख सका। कत्ल और खून की खबरें बनाना और बात है, खून बहते देखना और बात। अंदर आने वाले के माथे से बहता हुआ खून उसके चेहरे को अजीब भयानक रंग देता हुआ उसके ओवर कोट पर टपक रहा था। मैंने चकरा कर अपने हलक में उपकाई रोकी। जनाब, मैंने तो इस आदमी को सिर्फ अंदर आने से रोका था, इसने अपना सर दीवार से टकरा कर खुद फोड़ा है। ये इकदाम खुदकुशी का केस है। अंदर आते हुए सिपाहियों में से एक ने केस की नौइयत का फैसला तेजी से कर दिया और जब्बार ने घूर कर उसे देखा। थाने के अहाते में किसी का यूं खुले बंदों जख्मी होना खासी अहम बात हो सकती है। इसे बिठा दो, इसका खून बंद करो, ठंडे पानी का कपड़ा रखकर दबाओ जख्म को। जब्बार ने हिदायत जारी की तो कमरे में मौजूद हर शख्स ने पहल करना चाहिए। कई रुमाल कोने में रखी सुराही के तुफैल भीग गए। जब्बार ने अपना रुमाल उसके हाथ पर रखकर हथेली से दबा लिया। मैंने अपने रुमाल से उसका खून आलूद चेहरा साफ किया और उसका सर कुर्सी की पुश्त पर टिका दिया। मजीद का बड़ा सा रुमाल उसके ओवर कोट से खून के धब्बे मिटाने की बेसूद कोशिश में काम आया।
जी, बड़ी मेहरबानी आपकी। उसने इंसानियत से जब्बार का हाथ अपने माथे पर से हटाकर उस जगह पर अपना हाथ रख लिया। हम सब खामोश थे और उसके दहशत जदा चेहरे को देख रहे थे। रपट लिखवाना थी जी, जख्मी अजनबी ने हाँपते हुए कहा। किस बात की? जब्बार ने कुर्सी पर बैठकर पूछा। जी, पहले आप शुरू से सारी बात सुन लें, अजनबी ने शर्त पेश की और मैं जब्बार की तरफ देखकर मुस्कुराया, जैसे शर्त मानने की सिफारिश कर रहा हूं। हम्म, अच्छा, हर बात सच सच बताओ, कोई झूठ ना हो, समझे? इसीलिए तो आपके पास आया हूं साहब, जबरदस्ती आया हूं, झूठ क्यों बोलूंगा? उसके लटके हुए सियाह होठों पर एक हिकारत आमेज मुस्कुराहट पर मारती गुजर गई और माथे के रुमाल पर रखा हुआ हाथ कांपता रहा। साहब, आप तो जानते हैं कि अपनी औलाद सभी को खूबसूरत लगती है, मगर मेरी लाली को पड़ोस वाले, बिरादरी कुंबे वाले सभी खूबसूरत समझते। कोई उसे परी कहकर पुकारता, कोई शहजादी, कोई सोहनी। वो कहते कहते रुका। फिर उसने आंख लड़ाई किसी से। रिपोर्ट लिखवाने के उस मरियल तरीके से जलकर कमरे में मौजूद एक सिपाही ने उसे कचोका दिया। वैसे ये बात ठीक है कि थानों और अदालतों में हुस्न का जिक्र इश्क के बगैर आता ही नहीं। ऐसे सवाल पर थाने में बैठे हुए किसी भी बाप का सर झुक सकता था, लेकिन बयान देने वाला उछल कर कुर्सी पर सीधा बैठ गया। माथे का गीला रूमाल उसकी गोद में गिरा और माथे के जख्म से खून के कतरे फिर उसके चेहरे पर फिसलने लगे। देखें जी थानेदार साहब, आप बेशक मुझे जूते मारें, डंडे मारें, गाली दें, मगर मेरी लाली को किसी ने ऐसी बात कही तो मैं। वो गुस्से से कांपते हुए होंठ काटने लगा। जब्बार ने सिपाही से आंखों ही आंखों में कुछ कहा और फिर हुक्म दिया, इसके जख्म पर ठंडा पानी डालो और देखो पट्टी बांध दो तो अच्छा है। हाँ, क्या नाम है तुम्हारा? ताजदीन। देखो ताजदीन, अपना सर कुर्सी से लगाए रखो, समझे? कुर्सी गंदी ना करो। जब्बार के अहकाम की तामील फौरन हो गई। जी ऐसी बात जबान से निकाली मेरी लाली के लिए। हूं साहब, साहब जी मेरी लाली की नेकी का हाल जिससे मर्जी हो जाकर कटरे में पूछ लें। वो तो जनाब जब से बड़ी हुई है घर से अकेले कदम भी नहीं निकाला, दरवाजे में भी खड़ी ना हुई। वो तो अपनी मां पर चली गई, सूरत में भी तबीयत में भी। अच्छा तो लाली की माँ खूबसूरत है। अब कहाँ जी? हाँ, जब मैं उसे ब्याह कर लाया तो सब कुंबे बिरादरी की औरतें कहती, ताजदीन तेरे घर तो चांद उतर आया है। मेरी माँ जब तक जीती रही उसे बहुत तकलीफ देती रही, और जी मैं भी माँ के कहने में रहा। फिर भी लाली की माँ ने मुझसे ना कभी जबान चलाई ना कभी कुछ मांगा, बस मेरी खिदमत करती रही। कटरे में जाकर जिससे चाहे पूछ लें, कभी किसी ने लाली की माँ की तरफ उंगली ना उठाई। अच्छा अच्छा ठीक है, आगे बयान करो। जब्बार तेजी से बोला। जी वो मेरे बच्चों की माँ बनी। आठवीं लाली हुई तो वो रुक कर सोचने लगा।
लाली पैदा हुई तो क्या हुआ? पूछा गया। जी, उसकी माँ ने लाली को मेरी गोद में डालकर कहा, लो, तुम्हारे घर नया चांद उतरा है। जनाब, लाली की माँ ने सात बच्चों में से कोई बच्चा मेरी गोद में इस तरह न डाला था। फिर तुमने क्या कहा? मैं बेसाख्ता बोल पड़ा। मेरी मौजूदगी थाने की फिजा को अक्सर बदल रही थी। जी, कहना क्या था? बस लाली मुझे सब औलादों से ज्यादा प्यारी हो गई। वो भी मुझे बहुत चाहती। किसी की गोद में होती तो मुझे देखकर बाहें फैला देती। कभी उसकी माँ अपने पास सुला लेती तो रात को जाग कर रोती और जब ही चुप होती जब मेरी छाती पर लेट जाती। ठीक है ठीक है, उसके बाद क्या हुआ वो बताओ। जब्बार अब खासा बेचैन हो रहा था। जी, मैंने पांच बेटियां ब्याही, दो बहुएं घर लाया, मगर लाली की माँ ने मेरी पसंद में कोई दखल न दिया। फिर लाली बड़ी होने लगी तो एक रात मेरे पांव दबाते हुए बोली, लाली के बाबा, मैंने तुमसे कभी कुछ नहीं मांगा। अब लाली के लिए तुमसे उसके जोड़ का खूबसूरत दूल्हा मांगती हूँ, याद रखना। और जी मैंने उसकी बात गिरह में बांध ली। इतना कहकर ताज की आवाज भर्रा गई और उसने अपने होंठ भींच लिए और मैंने देखा कि थाने के उस कमरे में मौजूद सिपाही झल्लाए हुए नजर आ रहे थे। उनका बस चलता तो वो अपनी उंगलियां उस शख्स के हलक में डालकर एक ही बार में सारी बात खींचकर अपने अफसर की मेज पर रख देते। यह क्या कि कभी लाली का जिक्र और कभी लाली की मां के किस्से। वो बार बार जब्बार की तरफ देख रहे थे, जो गालिबन मेरी मौजूदगी की वजह से बड़ा गंभीर बना बैठा था, क्योंकि मैं इस बयान में जरूरत से ज्यादा दिलचस्पी ले रहा था। हूं, फिर तुमको लाली के लिए मुनासिब रिश्ता मिला? सवाल हुआ। रिश्ते तो बहुत थे जनाब, लाली के चचा के बेटे, रिश्ते नाते और बिरादरी में भी लड़के थे। सभी ने लाली का डोला मांगा, मगर जी मुझे तो अच्छी शक्ल वाले रिश्ते की तलाश थी, इसलिए मेरी लाली सत्रह साल की हो गई। मेरी और जब्बार की आंखें बेइरादा ही एक दूसरे की तरफ उठ गईं। साहब, आप अकल वाले हैं, बेटी चाहे पिंजरे में बंद लाल जैसी हल्की फुल्की हो, फिर भी सब कहते हैं, अरे ये पहाड़ सी बेटी का बोझ कब तक उठाए रहोगे, इसकी उम्र अब ससुराल जाने की है। ताजदीन की गैर जरूरी तफसील से जब्बार के सब्र का पैमाना छलकने लगा। हाँ हाँ, ऐसे ही कहते हैं लोग। मगर जी लाली तो कहीं भी नहीं जाना चाहती थी। वो तो अपने माँ बाप से इतना प्यार करती कि एक दिन के लिए भी अपनी ब्याही बहनों के घर ना गई। मैं बताऊं साहब, एक दफा उसकी एक बहन को जिद हो गई कि रात लाली मेरे पास रहेगी। इस पर लाली बच्चों की तरह मेरे सीने से लगकर रोने लगी और मेरे साथ ही घर लौट आई। वो जैसे अपने आप से बातें कर रहा था। तो फिर कोई मुनासिब रिश्ता नहीं मिला लाली के लिए। मैंने मुदाखलत बेचा की। हाँ तो कोई मुनासिब रिश्ता नहीं मिला तुम्हारी बेटी के लिए। जब्बार ने फौरन अपनी ड्यूटी संभाल ली और ताजदीन चौंक उठा।
रिश्ता मिला जी। एक दिन वो लोग आप ही की राशन शॉप वाले से पता पूछते मेरे दरवाजे पर आ गए। उन्होंने अफजल हुसैन वलद मोहम्मद हुसैन की बड़ी तारीफें की। अपना घर, हाथ में हुनर, सर पर कोई ज़िम्मेदारी नहीं, मस्कत में अच्छी नौकरी पर जा रहा है, शादी जल्दी चाहिए। उन्होंने जी घर और मोहल्ले का पता भी दिया कि जाकर तस्दीक कर लो। मैंने कहा, पहले लड़का दिखाओ। फिर जी उन्होंने लड़का भी दिखाया। ताजदीन ने ठहर कर पानी मांगा। कैसा था लड़का? जब्बार ने जल्दी से पूछा। लड़का तो साहब बड़ा लंबा, मज़बूत और जेंटलमैन था। फूलदार कमीज और काली पतलून में ऐसा लगता जैसे फूलों में फूल गुलाब होता है। ताजदीन की आँखें यूँ छत की तरफ़ तक रही थी जैसे वहाँ मकड़ी के जालों के बजाय गुलाब के फूल खिल रहे हों। फिर तुमने फ़ौरन रिश्ता तय कर लिया? नहीं जी, पहले उसके घर बार की तस्दीक तो करना थी। मैं जी उसके मोहल्ले पहुँचा और अफजल हुसैन वलद मोहम्मद हुसैन के बारे में पूछा। कोई बात भी झूठ न थी। मैं उसके घर भी गया, उसकी चाची मौजूद थी। उसने मेरी बड़ी खातिर की। मैंने बात पक्की कर दी। अगर वो पक्के घर का मालिक ना होता, मेरी तरह का मजदूर होता, तब भी मैं बात पक्की कर देता। लाली की माँ को तो इतना खुश मैंने कभी ना देखा था। साहब, सच्ची बात तो यह है कि मुझे उसके बाद ही मालूम हुआ कि खुश औरत कैसी होती है। लाली भी खुश हुई, मैं पूछ बैठा। कहीं शरीफ नेक लड़कियाँ अपने ब्याह पर खुश होती हैं? मैंने तो बताया साहब, वो तो एक दिन के लिए भी घर छोड़ने को राज़ी ना होती थी। अब तो उसकी बारात दूसरे शहर से आ रही थी और उसे ब्याह कर समुंदर पार भी जाना था। उसे तो रोना ही था जनाब। ये कहते कहते ताजदीन का गला भर आया। मेहंदी वाली सारी रात घर सो गया, मगर वो सिसकियाँ लेती रही। मैं जी बरामदे में लेटा जाग रहा था, उठकर उसके पास चला गया। फिर तो जी वो मुझसे लिपटकर बहुत रोई। उसे अपने हाथों की मेहंदी का होश भी न रहा। वो बार बार कहती, बाबा, मैं कहीं ना जाऊँगी तुम्हें छोड़कर। फिर जी मैंने बेहयाई लाद कर उसे समझाया कि लड़का शहजादों जैसा है, खाता पीता है और वो अपने घर जाकर कितनी खुश रहेगी। और जब वो खुश होगी तो मैं भी खुश होऊँगा। बस मेरी बातें सुनकर मेरी लाली आराम से सो गई। अच्छा अच्छा ठीक है। फिर बारात आई, जब्बार बयान की तह तक पहुँचने को बेकरार था। हाँ जी, बड़ी शानदार बारात आई, फूलों से सजी हुई। बस में से बरातियों के साथ बाजे वाले भी उतरे। दूल्हा ने गुलाब के फूलों का सहरा बांधा था। गले में नोटों का इतना बड़ा हार था कि घुटनों को छू रहा था। और जी उसने कश्मीरी दोशाला भी जिस्म से लपेटा था। सर्दी भी तो बहुत है आज, है ना सर्दी? जब्बार ने अंग्रेज़ी में मुझसे कहा। यह तो मुझे पागल खाने से भागा हुआ लगता है। उसके आगे क्या हुआ? मजीद अपने अफसर की बेबसी देखकर बोला, जी होना क्या था? बारात आने पर निकाह होता है। मेरी लाली का निकाह अफजल हुसैन वलद मोहम्मद हसन मरहूम से पढ़ा दिया गया।
थानेदार साहब, एक बात तो बताओ, सहरा क्यों बांधते हैं दूल्हा के? ताजदीन ने जब्बार की आंखों में आंखें डालकर एकदम से पूछा। थाने में आने वाले सवाल का जवाब देते हैं, सवाल नहीं करते। इससे पहले कि जब्बार इस गुस्ताखी पर गाली बकता, मैं बोल पड़ा, अरे ताजदीन, सहरा इसलिए बांधते हैं कि सहरा उल्टा जाए और मेहमान दूल्हा की सूरत देखें। हाँ जी, और फिर दूल्हा की शक्ल देखकर लाली के बाप पर हंसें, ताने मारें कि अरे ताजदीन, अपनी चांद जैसी बेटी के लिए यही भूत जैसा आदमी मिला था तुझे। कहता था अपनी बेटी के लिए उसके जोड़ का दूल्हा लाऊंगा, तूने पैसा देखा, तूने लालच की। जी मैं तो शर्म में गड़ गया। ये सब कहते हुए वो बच्चों की तरह फूट फूट कर रो रहा था। अच्छा, तुम्हारे साथ धोखा किया गया है, लड़का कोई और दिखाया था। मजीद, इसे पानी पिलाओ। दो घूंट पानी पीकर उसने होंठ पोंछते हुए फिर कहना शुरू कर दिया, अल्लाह भला करे आपका, आप समझ गए, यही बात है। मैंने सबके सामने चिल्ला चिल्ला कर कहा, मगर किसी ने मेरी बात का यकीन नहीं किया। ये देखकर बराती मुझसे झगड़ने लगे। मैंने कहा, मैं थाने में रपट लिखवाने जा रहा हूँ। अच्छा, तो तुम धोखाधड़ी की रिपोर्ट दर्ज कराने आए हो, एक कांस्टेबल बोला, जैसे खुदे हुए पहाड़ से चूहे की दुम खींच रहा हो। नहीं जी, मुझे तो बुजुर्गों ने पकड़ लिया और समझाने लगे कि ताजदीन तू गरीब आदमी है, कहाँ थाने कचहरियों में पेशियां भुगतेगा, वकीलों को खिलाने के लिए कहाँ से लाएगा, और फिर ये पैसे वाले लोग हैं, झूठी गवाहियां पेश कर देंगे। ताजदीन बोलते बोलते रुका। उसके बाद क्या हुआ? जब्बार ने बेचैनी से पहलू बदला। जी मैंने कहा, मैं लाली का डोला इन धोखेबाजों के हवाले नहीं करूंगा, चाहे जान चली जाए। आखिरी फिक्रे पर वो जोर से रोया। हम्म, उसके बाद तुमने क्या किया? जब्बार ने सख्ती से पूछा। मैं अपनी बात पर अड़ा रहा। बाराती पहले तो धमकियां देते रहे, फिर अपनी पगड़ियां और टोपियां मेरे भाइयों के पैरों पर डालने लगे, बुजुर्गों के घुटनों को हाथ लगाए और मेरे बेटों दामादों के साथ हाथ जोड़ने लगे। कई मेहमानों को कोने में ले जाकर जाने क्या क्या बातें की। फिर जी वो लोग जो मुझ पर हंस रहे थे, ताने दे रहे थे, वो सब दूल्हा के हिमायती बन गए। मेरे भाई मुझे अल्लाह रसूल का वास्ता देने लगे और मेरे बेटे दामाद अलग होकर यूं बैठ गए जैसे सारी गलती मेरी है। और फिर जी मौलवी साहब ने खड़े होकर कहा, ताजदीन, बंदे की किस्मत में जो लिखा होता है उसके असबाब पैदा होते हैं। लाली अब अफजल हुसैन वलद मोहम्मद हुसैन मरहूम की मनकूहा है, जो हुआ सो हुआ, उठो अब देख ठंडी हो रही है, मेहमानों को खाना खिलाओ। और जब मैं मौलवी साहब के कहने से भी ना उठा तो भाइयों ने और बेटों ने काम संभाल लिया। अच्छा, तो फिर तुमने क्या किया ये बताओ। जी मैं क्या करता, मुझे तो सबने सड़क के रोड़े की तरह एक तरफ फेंक दिया। आप बताएं जी, मेरा क्या कसूर था जो सबने मेरा इख्तियार छीन लिया। फिर जी वो सब मेरी लाली को रुखसत करने लगे। वो फिर चुप हो गया। कमरे में भी सब चुप रहे। जब लाली ससुराल जाने को निकली तो औरतों के पीछे लाली की मां भी दुपट्टे में मुंह छुपाए बाहर आ गई। उसने मुझे कुत्ते की तरह एक तरफ हाँफते पाया तो वो बात कही जो पहले कभी न कही थी। ताजदीन की सियाह गर्दन की नोकीली हड्डी थूक निकलने की कोशिश में बार बार हरकत करने लगी।
क्या कहा लाली की माँ ने? जब्बार ने पूछा। कहने लगी, ताज दीने, तुझे क्या पता तेरे जैसे बस शक्लों के साथ चांद जैसी लड़कियां किस आग में जलती हैं। मेरी कली जैसी लाली को अपनी आंखों के सामने भाड़ में जाने दे रहा है। तूने मुझे जबान दी थी, अब दूसरों की बात मान गया। अगर तू मर्द है तो इसे न जाने दे। उसके बाद तुमने क्या किया, सच बताओ। जब्बार कुर्सी पर सीधा हो गया। सच कहता हूं, मुझे नहीं पता कैसे खाली देग के पास पड़ी बावर्ची की छुरी मेरे हाथ में आ गई और जी और जी मैं बस में सवार होती बारात के पीछे भागा। अफजल हुसैन बस के दरवाजे में खड़ा था। उसने कांपते होठों से पानी का गिलास उठाकर होठों से लगाना चाहा, मगर सारा पानी उसके ओवर कोट पर गिर गया। कमरे में मौजूद हम में से किसी ने भी कोई सवाल न किया, जैसे हम सब अपनी आंखों से ताजदीन को अफजल पर हमला आवर होते देख रहे हों। उसके बाद जी वो बाहें फैलाकर मेरे सीने से लिपट गई और चुपके चुपके कहने लगी, बाबा मुझे जाने देते, यह आदमी भी तो तुम्हारे जैसा था, तुम मुझे कितना चाहते हो, यह आदमी भी मुझे, अल्लाह जाने अफजल के बारे में वो क्या कहना चाहती थी। ताजदीन ने सवालिया नजरों से सबकी तरफ देखा तो उसके चौड़े अंधेरे गारों जैसे नथने लोहार की धूकनी की तरह फैलने सिमटने लगे और वो अपने पुराने ओवरकोट के बटन खोलते हुए यूं कुर्सी से उठ खड़ा हुआ जैसे बैठा रहा तो उसका दम घुट जाएगा। अच्छा तो तुमने अफजल हुसैन को, जब्बार बोला तो ताजदीन ने तेजी से जवाब दिया, नहीं जी, अफजल को लोगों ने बचा लिया। ताजदीन ने कांपते हाथों से अपना ओवरकोट उतारने की कोशिश की और हम सब ने देखा कि उसकी सफेद कमीज पर खून का बड़ा सा धब्बा था, इतना जिंदा, इतना ताजा, जैसे खून उसके दिल से रिस रिस कर कपड़े में जज्ब हो रहा हो। उसने अपने खून आलूद सीने को अपनी बाहों के हलके में लपेट लिया और पागलों की तरह चीख चीख कर रोने लगा। मेरी लाली को किसी ने नहीं बचाया, ये मेरी लाली का खून है। पागल गधे, तूने अपनी मासूम बेटी को कत्ल कर दिया, ले जाओ हवालात में, बंद कर दो इस बेटी चोत को। जब्बार दहाड़ा तो ताजदीन की चीखें यकलख्त रुक गईं। उसने मासूम हैरत से जब्बार की तरफ देखा और सिपाहियों के साथ बाहर चला गया। जब्बार ने झल्ला कर डिबिया पर दिया सलाई जोर से रगड़ कर जलाई कि मेरा दिल पटाखे की तरह धड़का और मुझे लगा कि कमरे का सन्नाटा शीशे की मानिंद तड़क गया है। तब होटल का गुलगती छोकरा खाली प्यालियां उठाए कमरे में आ गया। मैंने मामूल के मुताबिक पचास पैसे चाय के और पांच पैसे टिप के उसकी ट्रे में आहिस्ता से रख दिए। छोकरा रोज की तरह मेरे बजाय जब्बार को सलाम करता बाहर निकल गया। यार, तुमने आज फिर चाय के पैसे दे दिए, होटल वाला मेरे हिसाब में लिख लेता, जब्बार ने रोज की तरह शिकायत आमेज लहजे में कहा। लेकिन मैं जो उस मौके पर रोजाना बजाहिर मुस्कुराता था और दिल में चल झूठे कहता था, आज न मुस्कुरा सका न दिल में कुछ कह सका। मैंने अपनी नोटबुक के उन बहुत से सफहात को एक एक करके उल्टा जिन पर मैंने ताजदीन का बयान जूं का तू लिख लिया था, लेकिन जिन्हें मेरे कलम से चंद सतरों की खबर में ढलना था।